हे फ्रेंड्स, देखिए बात करने वाले हैं आज Vikas Lifecare लिमिटेड के बारे में। बहुत ही अच्छी, बहुत ही शानदार एक गुड न्यूज़ इसके लिए निकल के आ रही है। और आज आप देखेंगे बृहस्पतिवार, सॉरी शुक्रवार को कि इसमें देखिए यूसी लगेगा और बहुत ज़्यादा चांस है कि यूसी लगे इसमें। कल का अगर कारोबार देखें आप तो Vikas Lifecare लिमिटेड सिर्फ एक परसेंट की तेज़ी के साथ चार रुपये अस्सी पैसे पर यह बंद हुआ है। तो क्लोजिंग पॉजिटिव में दी है, लेकिन जो ये शुक्रवार का ट्रेडिंग सेशन है, अब ये इसके मतलब आप समझ लो कि आ गई है एक तेज़ी, लेकिन देखिए उसको नोटिस को देखेंगे क्या आया है जिस कारण से तेज़ी आई है। लेकिन उससे पहले यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो हमारे चैनल पर मिलती रहती है आपको। और थोड़ा सा देख लेते हैं कंपनी के बारे में। देखिए न्यूज़ जो है वो वैसे बेसिकली है म्यूचुअल फंड से, तीन म्यूचुअल फंड ने एंट्री ली है इसमें, और कितने कितने की एंट्री ली है वो दिखाएंगे अभी। तो 600 करोड़ की कंपनी, आर ओ सी 25 का, 21 का आर ओ ई, डिविडेंड तो देती नहीं कंपनी, बुक वैल्यू भी है दो रुपये तीस पैसे की, और पी भी सस्ता है इस वक्त, तो एक पोजीशन बनाई जा सकती है इसमें। देखिए सबसे शानदार जो चीज़ इसमें दिखती है वो दिखती है सेल्स ग्रोथ, 219% से इस बार बढ़ी है, और प्रॉफिट ग्रोथ तो बहुत शानदार हमेशा से रही है, हर में हमेशा ही 200 से ऊपर। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम देखें तो इसमें थोड़ी सी दिक्कत दिखती है कि बारह परसेंट, बारह परसेंट है बस प्रमोटर के पास, और एफ आई आई के पास देखिए लगभग साढ़े नौ परसेंट और पब्लिक के पास है अठहत्तर परसेंट। लेकिन ये जो अगर अब आप बारह परसेंट देखें तो इसमें कंपनी ने अपना कर्ज सारा ख़त्म कर दिया है। देखिए यहाँ देखिए कंपनी के पास कभी कर्जा हुआ करता था बहुत अच्छा खासा उनतालीस इकतालीस करोड़ तक का, अब सिर्फ ये तेरह करोड़ रह गया है। और रिजर्व कंपनी के पास नहीं थे, माइनस में थे या जीरो थे, अब एक सौ बहत्तर करोड़ के रिजर्व कंपनी के पास आ गए हैं। तो चलिए अब देख लेते हैं इसका जो नोटिस आया है उसको। देखिए सीधे आ चुके हैं नोटिस पर, और नाम आप देख सकते हैं कंपनी का Vikas Lifecare लिमिटेड। 24 नवंबर का ये नोटिस है। नीचे अगर सब्जेक्ट देखते हैं तो आप देखेंगे outcome of board meeting held on 24 नवंबर, जो 24 नवंबर को कल एक मीटिंग हुई उसका ये आउटकम आया है। और क्या है इसमें देखिए, इसमें बताया गया है क्यू आई पी के बारे में, क्यू आई पी इसका आ गया है। और नीचे आप देखें तो ये देखिएगा इसमें शेयर इशू किए गए हैं चार रुपये पैंसठ पैसे के, और ये जो है अपना तेईस पैसे नीचे है जो करंट प्राइस चल रहा है उससे, और चार माइनस जो इसमें डिस्काउंट दिया गया है वो दिया गया है चार पॉइंट सात एक परसेंट का, मतलब पौने पाँच परसेंट का इसमें डिस्काउंट दिया गया है, इस पर इशू किए गए हैं ये।
और यहाँ देखिए आप जो फंड हाउस हैं वो कौन-कौन से यहाँ पर आए हैं, किसने इन्वेस्ट किया है इसमें। एक तो है ये कैलिप्सो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट फंड, इसने देखिए लगभग 35% इसने उठाया है माल। फिर एजी डायनेमिक फंड लिमिटेड, इसने भी उठाया है लगभग 33%, और फोर्ब्स एएमएफ ने उठाया है 32% माल। तो कुल मिला के अगर हम जो शेयर हैं उसको देखें तो देखिए तीन करोड़ इकहत्तर लाख उनचास हज़ार एक सौ साठ इसने उठाए हैं पहले वाले ने। फिर एजी डायनेमिक ने उठाए हैं तीन करोड़ उनसठ लाख उनहत्तर हज़ार एक सौ तेरह और फोर्ब्स ने उठाए हैं तीन करोड़ चौवालीस लाख आठ हज़ार छः सौ दो। तो ये इन्होंने इन्हें दिए गए हैं शेयर। और अब जो है देखिए इसमें बहुत ही शानदार एक तेज़ी देखने को मिलेगी और अब ये हाथ आना भी मुश्किल है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।